Dosto ish video me mai आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके Facebook अकाउंट में Professional dashboard का Option नहीं आ रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। जैसे देखिए कई बार ये दिक्कत आ जाती है, यहाँ जब आप तीन लाइन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ जो Option आ रहा है इसमें आपको Professional dashboard का Option नहीं मिलता है। जैसे देखिए अभी मेरे में Professional dashboard का Option नहीं आ रहा है। तो अगर आपका Professional dashboard नहीं आ रहा है तो कैसे आप लाएंगे ये मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आप अपने अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लीजिए। आपको क्या करना है, यहाँ अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है, फिर अपने प्रोफाइल के अंदर आ जाना है। प्रोफाइल के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको तीन डॉट दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप तीन डॉट पर क्लिक करेंगे तो आप प्रोफाइल सेटिंग में आ जाएंगे। यहाँ नीचे में आपको एक Option मिलेगा टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर फिर से आपको Option मिलेगा टर्न ऑन का, अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप टर्न ऑन पर क्लिक करेंगे तो आपके अकाउंट में प्रोफेशनल मोड ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप चाहें तो नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइए या फिर ऊपर में स्किप का Option है, अभी आप इसको स्किप कर दीजिए, ये वाला स्टेप आप बाद में कंप्लीट कर सकते हैं। अब आपको अपने अकाउंट को एक बार रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करते ही यहाँ पर आपका अकाउंट प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट नहीं हुआ तो आप अपने ऐप को मिनिमाइज़ कीजिए और यहाँ से इस ऐप को कट कर दीजिए। ऐप को कट करने के बाद थोड़ी देर तक आपको वेट करना है और लगभग एक मिनट बाद दोबारा से अपने Facebook ऐप को ओपन करना है। फिर यहाँ पर जब आप अपने प्रोफाइल के अंदर आएंगे तो यहाँ पर प्रोफेशनल मोड ऑन हो जाएगा। लेकिन जब आप यहाँ तीन लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको Professional dashboard मिल जाएगा, हो सकता है ना भी मिले। तो अभी भी अगर आपको Professional dashboard नहीं मिल रहा है तो अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ Facebook से बाहर आना है, फिर आपको आ जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Facebook. Facebook सर्च करने के बाद यहाँ पर क्लिक कीजिए और देख लीजिए कि आपके Facebook में कोई अपडेट आया है या नहीं। अगर आपके Facebook में कोई नया अपडेट आया है तो उस पर क्लिक करके अपने Facebook ऐप को अपडेट कर लीजिएगा। जब आप अपने Facebook ऐप को अपडेट कर लेते हैं तो Facebook का सारा सेटिंग रिफ्रेश हो जाता है और सारा सेटिंग फिर से चेंज हो जाता है, जो भी सेटिंग नहीं दिखती है वो वापस आ जाता है। तो यहाँ से अपने Facebook ऐप को हमेशा अप टू डेट रखिएगा तो कोई भी एरर नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम इसको अपडेट होने देते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि आगे आपको क्या करना है। तो अभी देखिए यहाँ पर हमारा Facebook ऐप अपडेट हो गया है। ऐप को अपडेट करने के बाद अब एक बार आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए और रिस्टार्ट करने के बाद आप अपने Facebook ऐप को दोबारा से ओपन कीजिए। Facebook को दोबारा ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको तीन लाइन पर क्लिक करना है। अब जैसे आप तीन लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको Professional dashboard का Option मिल जाएगा। तो अगर आपका अकाउंट प्रोफेशनल अकाउंट है तो यहाँ पर आपको Professional dashboard का Option जरूर से मिलेगा। हो सकता है थोड़ा टाइम लगे, तो आप अपने ऐप को अपडेट कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, तो यहाँ पर ये Option आ जाएगा। क्योंकि जब आप अपने अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट में कन्वर्ट करते हैं तो तुरंत से सेटिंग चेंज नहीं हो पाती है, तो थोड़ा टाइम लगता है। ओके, अगर अभी भी यहाँ पर Professional dashboard का Option नहीं आ रहा है तो अब आपको क्या करना है, आपको इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लेना है।
इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिलहाल मेरे में आ रहा है तो इसका स्क्रीनशॉट लेने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर आप में अभी भी नहीं आ रहा है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे में आपको एक Option मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट का, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लिक कीजिए रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, फिर यहाँ पर क्लिक कीजिए continue to report a problem. अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है don't include, और उसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक Option सेलेक्ट करना है प्रोफाइल का। तो यहाँ प्रोफाइल वाला Option सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको अपना प्रॉब्लम बताना है, तो प्रॉब्लम में क्या लिखना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने पहले से ही लिख रखा है, आप इसको देख कर लिख लीजिएगा या फिर आप इसको अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसको कॉपी करने के बाद आपको अपने Facebook में आ जाना है और यहाँ पर ये प्रॉब्लम पेस्ट कर देना है। फिर यहाँ पर जो Option है अपलोड फ्रॉम फ़ोन, इस पर आपको क्लिक करना है और आपने जो स्क्रीनशॉट लिया था उसको यहाँ पर अपलोड कर देना है। और उसके बाद यहाँ ऊपर में सेंड का Option है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपका ये रिपोर्ट Facebook के पास चला जाएगा और 24 से 48 घंटे के अंदर आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। ओके, फिलहाल मेरे में ये Option आ रहा है तो यहाँ से मैं इसको स्किप कर देता हूँ। एक तरीका मैं आपको और बता देता हूँ जिससे आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो सकता है। आपको अपने Facebook ऐप पर उंगली से दबा कर रखना है, फिर इस प्रकार से पॉपअप ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको छोटा सा आई बटन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आप अपने Facebook के ऐप इन्फो में आ जाएंगे। ऐप इन्फो में आने के बाद यहाँ नीचे में आपको Option मिलेगा फोर्स स्टॉप का। यहाँ देखिए कोने में फोर्स स्टॉप लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। फिर यहाँ पर आपको नीचे में एक Option मिलेगा स्टोरेज का, तो आपको यहाँ स्टोरेज वाले Option पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर Option है क्लियर कैश का, इस पर क्लिक करके ओके कर दीजिएगा। और एक Option आपको और मिलेगा मैनेज स्टोरेज का, या फिर लिखा होगा क्लियर डेटा, तो उस पर क्लिक करके आप क्लियर डेटा कर दीजिएगा। इससे आपका अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा, तो आपको दोबारा लॉगिन करना पड़ेगा। तो आप इसको भी क्लियर कर सकते हैं। और इसको क्लियर करने के बाद आप अपने Facebook में आ जाइए और यहाँ पर अपना अकाउंट लॉगिन कर लीजिएगा। फिर 100% आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और यहाँ पर आपको Professional dashboard का Option मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।